पर में लोगों से कहना चाहता हूँ, कम, मेक इनी नी जारकंट के पूर मुख्यमंद्री हैमन सोरेन को आखित कार जमानत मिल ही गई है जारकंट हाई कोट के जेस्टिस रंगन मुखापत ध्याय ने शुकरवार 28 जुन को जमीन खोटाला मामले में जेल में बंध हैमन सोरेन को जमानत दे दी है जावू मोनीता हैमन सोरेन को 50,000 रुपे के दो मुचलकों पर जमानत दी गई है 31 जनवरी 2024 के रात को प्रवतनी देशाले ने लंबी पूछ ताश के बाद उन्हें गिरफ़तार किया था बढ़गाई में 8.5 एकट जमीन के खतित खोटाला मामले में चारकंट मुक्ती मोर्चा के नेता और चारकंट के पुर्व सीम हैमन सॉरेन के वक्टी लगतार जमानत के लिए कोट में अर्जियां लगा रहे थे मनी लाउंटिंग केस में गिरफ़तार की गए हैमन सॉरेन ने पीमले कोट से लेकर हाई कोट और सुप्रीम कोट तक में जमानत की अर्जिय दी थी लेकिन बार बार उनकी जवाना तरसी खारिज हो जारी थी आखरकार आज उनको जारकंड हाई कोट से बड़ी राहत मिली है जारकंड हाई कोट में हैमन सुरेन की याचिका पर 13 जून को आखरी बार सुनवाई हुई थी उस recall मनेता के वक्तिल कपिल सिब्बल ने अपने वक्तिल को जमानद देने की पैरवी कोट में की थी उनकी दलीलों का प्रवतत व्यशाले के वक्तिल एसवीराजो ने विरोष किया और कोट से आगरे किया कि हैमन सुरेन को जमानत नहीं दी जाए दोनों पक्षों की दलीले सुनने के बाद जस्टिस रंगन मुकोपध्ध्याई ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था शुकरवार की सुभर डबल बेंच की सुनवाई के बाद जस्टिस रंगन मुकोपध्याई की सिंगल बेंच ने अपना आदेश सुना दिया उन्होंने कोट रूप में एक लाइन का फैसला सुनाया जिसमें कहा कि हैमन सुरेन को जमानत दी जाती है जारखंड मुक्ती मोचा ने हैमन सुरेन को जमानत मिलने पर प्रसंता जताई और कोट के फैसले का स्वागत किया जारखंड हाई कोट में एडी को उस वक्त छटका लगा जब जमानत पर 24 घंटे के स्टे लगाने के उसके आगरे को नावन्जूर कर दिया गया ब्यूरो रिपोर्ट नई दिल्ली ब्यूरो रिपोर्ट नई दिल्ली